Delhi World Public School, India number one emerging school, जहाँ है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
देखिए, गुरुवार को Ajmer के जो माहेश्वरी पब्लिक स्कूल है, यहाँ पर 9वीं और 11वीं कक्षा के छात्राओं की पूरक परीक्षाओं का आयोजन करवाया जा रहा था। ये जो आयोजन है ये बिना प्रशासन से अनुमति के करवाया जा रहा था और जब पूरे प्रदेश के अंदर आपदा अधिनियम इस वक्त लागू है और उसके बावजूद आ, इस अधिनियम के तहत जब भी किसी प्रकार की आ, कोई गतिविधियां अगर करनी है, धारा एक सौ चवालीस इस वक्त लगी हुई है Ajmer के अंदर और आ, इस दौरान अगर किसी प्रकार की परीक्षाओं का या कार्यक्रम का आयोजन करवाना है तो आ, जिला कलेक्टर या एसडीएम से मंजूरी आ, बहुत ज़रूरी होती है और उस मंजूरी के बाद ही आ, तमाम तरीके के जो कार्यक्रम हैं उनका आयोजन या फिर परीक्षाओं का आयोजन करवाया जा सकता है। लेकिन माहेश्वरी पब्लिक स्कूल ने आ, जो परीक्षा करवाई थी उसके अंदर उन्होंने आपदा अधिनियम का सीधे तौर पर उल्लंघन किया था। कोरोना महामारी का वक्त चल रहा है और ऐसे में सैकड़ों की संख्या में बच्चों को स्कूल परिसर में बुलवाना और फिर परीक्षा आयोजित करवाना, ये सीधे तौर पर राजस्थान सरकार और राजस्थान के मुख्यमंत्री के जो आदेश हैं उसकी अवहेलना दिखाता है और घोर लापरवाही ऐसी महामारी के बीच में नज़र आता है। और सीधे तौर पर कल जब अभी किसी अभिभावक ने जब जिला कलेक्टर और जिला शिक्षा अधिकारी को शिकायत की थी तो उसके बाद एक टीम को यहाँ पर भेजा गया था और उस टीम के साथ ही टीम ने जांच कमेटी को भी यहाँ पर भेजा था और उस जांच कमेटी ने जो अपना फैसला दिया है उसके मुताबिक माहेश्वरी पब्लिक स्कूल के ऊपर आज जिला शिक्षा अधिकारी ने मुकदमा दर्ज करवा दिया है और इसके लिए अब किशनगंज थाना पुलिस जो है वो पूरे मामले में जांच पड़ताल की, जांच पड़ताल करेगी और जांच पड़ताल करने के बाद में जो कानूनी कार्रवाई है उसको भी अंजाम देगी। लेकिन सीधे तौर पर बिल्कुल स्पष्ट जो तस्वीरें थी कल की वो बिल्कुल साफ ये दिखा रही हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर स्कूल प्रबंधन ने सीधे तौर पर कोरोना महामारी के दौरान सैकड़ों की संख्या में बच्चों को, बच्चों की जान जो है वो जोखिम में डाली है और एक तरीके से जो कोरोना का संक्रमण है उसको फैलाने का भी काम किया है। इसी के साथ कल देर रात ही जो राजस्थान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन है उनकी ओर से भी एक ताज़ा बयान आया था। उन्होंने स्कूल को, स्कूल के ऊपर किसी प्रकार की कार्रवाई ना हो इसकी पैरवी की है और ये भी बेहद और शर्मनाक बयान उनकी ओर से आया है और उन्होंने संक्रमण बच्चों के माध्यम से फैलने का जो डर है उसको नज़रअंदाज करते हुए माहेश्वरी पब्लिक स्कूल का जो प्रबंधन है उसकी पैरवी की है। उसकी पैरवी करते हुए उन्होंने कहा है कि स्कूल के ऊपर किसी प्रकार से कठोर कार्रवाई ना, ना की जाए, स्कूल को एक मौका दिया जाए अपनी गलती सुधारने का। परीक्षाओं का जो आयोजन है वो आज नहीं तो कल कराना है और सीबीएसई की गाइडलाइन के मुताबिक उन्होंने परीक्षाओं का आयोजन करवाया था। लेकिन महासंघ के इस बयान की चारों तरफ से निंदा हो रही है।
महासंघ ने स्कूल प्रबंधन को आ, के का पक्ष लेते हुए जो पैरवी की है उसका कई अभिभावक जो एमपी स्कूल के जो अभिभावक हैं जिनके बच्चे यहाँ पर पढ़ते हैं उन्होंने उनके बयान की घोर निंदा की है। और अब साथ ही जब किशनगंज थाना पुलिस ने आज मुकदमा दर्ज कर लिया है तो उसके बाद जांच जो होगी, कानूनी कार्रवाई होगी, वो देखना पड़ेगा कि आखिरकार इस पूरे मामले के अंदर किस तरीके की कानूनी कार्रवाई स्कूल प्रबंधन के खिलाफ होती है।
ये माहेश्वरी पब्लिक स्कूल Ajmer ने नाइन्थ और टेंथ की, नाइन्थ और इलेवेंथ की क्लास की जो पूरक परीक्षाएं कल करवाने का प्रयास किया था, इन्होंने बच्चों को बुलवा लिया था और 48 बच्चे एग्जाम देने के लिए आ गए थे। इस पर जिला शिक्षा अधिकारी और की टीम जो जिला कलेक्टर साहब के निर्देश पे वहाँ आई थी जांच के लिए, उन्होंने आते ही एग्ज़ाम को बंद करवाया और बच्चों को वापस घर भिजवाया। उसके बाद में उन्होंने जांच रिपोर्ट दी। उस जांच रिपोर्ट पर जिला शिक्षा अधिकारी Ajmer की ओर से विद्यालय के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है, जो सक्षम अधिकारी के आदेश की अवहेलना, संक्रमण फैलाने का प्रयास और आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत प्रकरण दर्ज किया गया है।